क्या हम BLINDNESS के परमानेंट क्योर को फाइनली अचीव कर रहे हैं? NEURALINK एक कंपनी है जिसने एक डिवाइस बनाया है ब्लाइंड साइट। ये अभी कुछ दिनों से काफ़ी न्यूज़ में है और इसके चलते काफ़ी हमारे पास कमेंट्स आ रहे हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि ये NEURALINK का BLINDSIGHT DEVICE क्या है और इसका क्या पोटेंशियल है BLINDNESS को ट्रीट करने में। नमस्ते, मैं हूं Dr Sumeet Agrawal और आप देख रहे हैं EyeHealthForYou, जहां आपको मिलती है एकदम सिंपल लैंग्वेज में आंखों से जुड़ी सारी जानकारी। BLINDNESS एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट कंडीशन होती है। उस आ, सिलसिले में हम इस सुंदर सृष्टि को देख नहीं पाते हैं और एक ब्लाइंड पर्सन ही जानता है कि लाइफ को वो कितना ज़्यादा पहले जैसा मिस करते हैं और अपनी रूटीन लाइफ को वापस पाने के लिए वो कितना डेस्परेट होते हैं। सो, इसी के आ, सिलसिले में रिसर्च चलती रहती है। बहुत सारे डिवाइसेस आए हैं, बहुत सारी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स हुए हैं, बट अभी भी हम एक बहुत ही एक तरह से प्रिमिटिव स्टेज में हैं और कोशिशें इसके बारे में ज़रूर जारी हैं। उसी कोशिशों में एक उभरता हुआ डिवाइस आया है ब्लाइंड साइट करके, और ये NEURALINK कंपनी है जिसको Elon Musk का सपोर्ट हासिल है। और ये बेसिकली एक डिवाइस ऐसा है जो कि क्लेम कर रहा है कि इसका पोटेंशियल है कि जो ब्लाइंड है उनको वापस नज़र देने में, विजन देने में सक्षम है। और न सिर्फ वो जो अपनी साइट पहले थी और खो चुके हैं, बल्कि जो जन्म से ब्लाइंड है उनको भी ये नज़र देने का पोटेंशियल रख सकता है, ऐसा कंपनी का क्लेम है। तो आइए थोड़ा समझते हैं कि ये डिवाइस क्या है, कैसे ये काम आ, करेगा। सो बेसिकली ये एक कॉर्टिकल इम्प्लांट है, यानी कि ब्रेन का इम्प्लांट है और इसमें बहुत सारे इलेक्ट्रोड्स ब्रेन के अंदर इम्प्लांट करे जाते हैं। NEURALINK ने ऐसे इलेक्ट्रोड्स ब्रेन के और हिस्सों में पहले इम्प्लांट करे हैं। लगभग आठ दस महीने पहले उन्होंने ऐसा एक इम्प्लांट करा है, एक्चुअली एक ह्यूमन बीइंग ने, और वो डिवाइस थोड़ा फंक्शनल भी रहा था कुछ टाइम तक। सो, उसी तरह का इम्प्लांट ये ब्रेन का जो देखने वाला हिस्सा होता है उसे हम विजुअल कॉर्टेक्स कहते हैं। वो ब्रेन का पिछला हिस्सा होता है, ऑक्सीपिटल लोब, उसके अंदर ये हिस्सा होता है देखने के लिए विजुअल कॉर्टेक्स का। तो विजुअल कॉर्टेक्स में डायरेक्टली इलेक्ट्रोड्स इम्प्लांट करे जाने का प्लान है और इस समय अराउंड वन थाउजेंड इलेक्ट्रोड्स वो इम्प्लांट करने के लिए एम कर रहे हैं। और ऐसा माना जा रहा है कि ये जब इम्प्लांट करे जाएंगे सो इन इलेक्ट्रोड्स को जब सिग्नल दिया जाएगा तो हमें दिखाई दे सकता है।
इन्हें सिग्नल देने के लिए मोस्ट प्रॉब्ली कोई ग्लासेस का या कोई कैमरे का यूज़ करा जाएगा जो कि आपके सामने की लाइट को कैप्चर करेगा, उसे कन्वर्ट करेगा इलेक्ट्रिकल रेडियो फ्रीक्वेंसी सिग्नल्स में, और वो जो सिग्नल्स हैं रिसीव होंगे इलेक्ट्रोड्स पे जो कि पीछे ब्रेन में इम्प्लांटेड रहेंगे, और वो सिग्नल्स फिर ऐसी उम्मीद है कि वो ब्रेन उसको ट्रांसलेट कर पाएगा विजुअल इन्फॉर्मेशन में और हमें दिखाई देगा। आ, सबसे पहले तो आ, मैं ये बताना चाहूँगा कि ये डिवाइस अभी अवेलेबल नहीं है, ऐसा डिवाइस अभी आ, पर से मार्केट में अवेलेबल नहीं है, कॉमन पब्लिक के लिए यूज़ के लिए अवेलेबल नहीं है। इनफैक्ट ये डिवाइस अभी प्रोटोटाइप से भी पहले वाली स्टेज में है, अभी रिसर्च फेज़ में है, अभी इसका बस एक एफडीए को इन्फॉर्मेशन दी गई है, अभी एफडीए अप्रूवल शुरू भी नहीं हुआ है इसका, और इसको एक ब्रेक थ्रू डिवाइस कैटेगरी में डाला है एफडीए ने, इसी उम्मीद से कि यदि ये सक्सेसफुल होता है, सेफ होता है, तो ये एक वाकई में बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा एंड बहुत बड़ी सौगात होगी उन सब लोगों के लिए जो अपनी नज़र को वापस रिस्टोर करना चाहते हैं। सो ब्लाइंड साइट डिवाइस अभी एक प्रिमिटिव स्टेज में है, अभी वो कॉन्सेप्ट स्टेज में है, अभी प्रैक्टिकली वो यूज़फुल नहीं हुआ है, ह्यूमन ट्रायल्स अभी उसमें नहीं हुए हैं, प्रॉबेबली एनिमल स्टडीज़ कुछ हुई होंगी, बट अभी वो रिसर्च फेज़ में है। हो सकता है कुछ सालों में वो ऐसा आए कि आपके लिए यूज़फुल विजन वो ला पाए। बट एक बहुत अच्छी बात है कि इस डायरेक्शन में काम हो रहा है और जो भी BLINDNESS के क्योर के लिए डिवाइसेस आए हैं, रेटिनल इम्प्लांट्स हो, चाहे वो आ, चाहे वो स्टेम सेल थेरेपी हो, रेटिनल transplant हो, तो उन सब चीज़ों में ये जो कॉर्टिकल इम्प्लांट्स हैं, ब्रेन इम्प्लांट्स हैं, ये पर्सनली मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉमिसिंग लगते हैं। और यदि इनको प्रॉपर डायरेक्शन में प्रॉपर टाइम तक इन्हें कंटिन्यू करा जाए रिसर्च को, तो डेफिनेटली ये एक फ्रूटफुल रिजल्ट हमें दे सकते हैं। ओनली थिंग इज़ कि इस तरह के डिवाइसेस और भी कंपनीज ट्राई कर चुकी हैं बनाना, बट उन्हें फंडिंग नहीं मिलती है, उन्हें ये रिसर्च कंटिन्यू करने के लिए सपोर्ट नहीं मिलता है फाइनेंशियल, जिसकी वजह से वो इस डिवाइस को पूरा अपने आगे पोटेंशियल तक नहीं ले जा पाते हैं। सो होपफुली Elon Musk इस चीज़ को समझेंगे और इस चीज़ में वो इन्वेस्ट करके इसकी रिसर्च को आगे तक कंटिन्यू करवा पाएंगे और एक कुछ पोटेंशियल हेल्प हो पाएगी जो भी हमारे ब्लाइंड लोग हैं उनके लिए। यही था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद करता हूँ इससे आपको फ़ायदा हुआ होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें अपने आंखों से रिलेटेड सारे सवाल, ताकि मैं दे सकूँ उनके जवाब। अच्छा देखिए, अच्छे से देखिए। धन्यवाद और नमस्ते।